नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो न्याय प्रदान करने के मामले में जो भी राज्य है उसके अंदर कर्नाटक ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है, यानी शीर्ष स्थान जो है फर्स्ट आया है कर्नाटक। तो ये क्या रिपोर्ट आई है इसको हम जानेंगे कि इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 जो है ये निकाली गई है। तो ये शुरुआत कब हुई थी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट की, और यहाँ पर फर्स्ट जो है कर्नाटक आया तो लास्ट कौन आया है, किन किन पैमानों के ऊपर ये मापा गया है कि कर्नाटक जो है वो फर्स्ट है, कौन से मापदंड जो है वो देखे जाते हैं इस रिपोर्ट के अंदर। इन तमाम चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की जो है वो पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये 2023 तो मैंने ऐसे ही लिख दिया है, कहीं सोचो ये 2023 क्यों लिखा है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है, एक मिनट इसका कलर चेंज कर लेते हैं। यहाँ लिखा हुआ है कि इंडिया जस्टिस रिपोर्ट IJR, इसकी शॉर्ट फॉर्म 2022 के अकॉर्डिंग जो है कर्नाटक ने एक करोड़ से अधिक आबादी वाले, ध्यान रखना यहाँ पर बोला गया है एक करोड़ से ज्यादा की आबादी, एक करोड़ से कम वालों का अलग से निकाला गया है, एक करोड़ से ज्यादा जो आबादी है जिन भी राज्यों की उनकी रिपोर्ट अलग से निकाली गई है। तो बोला गया है कि एक करोड़ से अधिक आबादी वाले जो बड़े जो राज्य हैं, जो मध्यम आकार के जो राज्य हैं, उनमें जो न्याय यानी जो जस्टिस प्रदान करने में जो कर्नाटक है उसने प्रथम स्थान हासिल कर लिया है। अब इसके बाद कर्नाटक के अलावा Tamil Nadu दूसरे पे, Telangana तीसरे पे और Uttar Pradesh भाई साहब इसने प्रथम स्थान तो प्राप्त किया, लेकिन निचले स्थान, निचले मतलब कि होता है ना कि सबसे लास्ट में, सबसे लास्ट से एक बैक बेंचर जो है वो लास्ट में उसने टॉप किया है। <laughs> तो ये वाला हाल है। अठारहवां, भाई टोटल अठारह ही थे, उसमें अठारहवां स्थान जो Uttar Pradesh को दे दिया, इसने लास्ट से टॉप कर लिया Uttar Pradesh ने। तो यहाँ पर ये रिपोर्ट में निकल के सामने आया है। अब जान लेते हैं कि ये जो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट है ये है क्या एक्चुअल में। देखिए, टाटा ट्रस्ट ने सेंटर ऑफ जो सेंटर के साथ मिलकर सोशल जस्टिस इनके साथ मिलकर एक इनिशिएटिव या कहें कि एक पहल शुरू की थी। उस पहल में ये 2019 में शुरू की गई थी और इस पहल में ये देखा गया था कि कौन सा राज्य जो है जो न्याय प्रदान करने में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है और ये परफॉर्मेंस किस आधार पे मापी जाती है। तो उस राज्य में देखा जाता है कि वहां पर पुलिसिंग सिस्टम कैसा है, वहां की न्यायपालिका कैसी है, वहां की जेल कैसी है, वहां पे जो कानून सहायता जो है, भाई किसी की कानूनी सहायता तो दी जाती है वो कैसे दी जाती है, और भी अलग मापदंड है जो देखे गए थे। इन तमाम मापदंडों को देखकर राज्य की परफॉर्मेंस निर्धारित की गई थी और वहां पर उनका रैंक डिसाइड किया गया था। तो ये हो गया आपके सामने। तो ध्यान रखना है कि किसने स्टार्ट की थी, कब स्टार्ट की थी और किन किन मापदंडों को इसके अंदर देखा जाता है। अब जो इसमें प्रमुख जो मेन हाईलाइट हैं इस रिपोर्ट में उनकी बात करते हैं। तो यहाँ पर बोला गया है जो रैंकिंग दी गई है जस्टिस डिलीवरी के अंदर, तो एक करोड़ वालों में तो हमने बात कर ली, एक करोड़ से अधिक आबादी वाले और एक करोड़ की आबादी वाले राज्यों में, उसमें तो भाई साहब कर्नाटक ने फर्स्ट जो है पोजीशन हासिल की, Tamil Nadu ने सेकंड की। जो एक करोड़ से कम है उनका बात करें तो देखिए टोटल सात बच गए, तो सात जो छोटे राज्य हैं उसमें सिक्किम ने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है, उसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही है। सिक्किम जो है यानी फर्स्ट आया है, जो अभी 2022 की रिपोर्ट निकाली गई है उसके अंदर। 2020 में सिक्किम जो है वो सेकंड पोजीशन पर था। सिक्किम के बाद अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा ये सेकंड आया है, तो अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा जो है वो थर्ड आया है। और सबसे खराब प्रदर्शन इन सात राज्यों में कहें या जो निचले स्थान पर जो आया है वो है गोवा। अब इसमें एक बात और बोली गई है इस रिपोर्ट में, न्यायाधीशों यानी जो शॉर्टेज है जजेस की वो बहुत ज़्यादा है। देखिए भारतीय न्यायपालिका में जो न्यायाधीश हैं और जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर की मैं बात करूंगा किस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, उसमें काफ़ी कमी देखी गई है, जिस कारण क्या होता है कि जो मामले हैं वो पेंडिंग पड़े रहते हैं, पेंडिंग तो पड़े रहते हैं, साथ ही साथ उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। और साथ ही साथ इसमें बोला गया है कि जो निचली जो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं वहां पर सीसीआर यानी कि Case Clearance Rate, भाई वहां पर केस जो है वो क्लियर कितनी किस रेट से हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कितने कितने टाइम से वहां पे रखा हुआ है। तो इसमें देखा जाए तो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं वहां पर गिरावट नजर आई है, इस रिपोर्ट में बात बोली गई। दिसंबर 2022 तक के आंकड़े के अकॉर्डिंग हाई कोर्ट के अंदर, उच्च न्यायालय की बात हो रही है, हाई कोर्ट में 1108 जो न्यायाधीश हैं यानी जो जजेस हैं वो सैंक्शन है, भाई इतने होने चाहिए। हैं कितने हमारे पास जो कार्यरत हैं वो है सात सौ अठहत्तर, तीन सौ तेईस जजेस की अभी यहाँ पर कमी है, बहुत बड़ी संख्या है। आप कहेंगे कि ये छोटी मोटी संख्या, अरे एक हजार एक सौ आठ होने चाहिए, चल कितने रहे हैं सात सौ अठहत्तर ही, तो कितनी भारी संख्या हमारे सामने निकल कर आ रही है। इसके अलावा एक जो अब देखिए 330 जजेस तो हैं, ये हाई कोर्ट की बात करें, सबऑर्डिनेट कोर्ट अलग हो गए तो उनमें संख्या कम हो जाती है, मतलब वहां पर भी संख्या पर्याप्त नहीं है, जिस कारण क्या है कि भाई एक अगर ये संख्या पूरी कर दी जाएंगी ना, अभी उस पॉइंट पे आऊंगा, अगर ये संख्या पूरी कर दी जाए तो क्या प्रॉब्लम हो जाएगी वो भी हम देखेंगे। देखिए पेंडिंग जो है पिछले पांच सालों में अधिकांश राज्यों में प्रति न्यायाधीश यानी हर एक जज के ऊपर अगर हम बात करें उसके ऊपर पेंडिंग मामलों की संख्या बढ़ती जा रही है। भाई जब अब आप देखेंगे ना तो हर कोई जजेस हाई कोर्ट की तरफ रुख कर रहा है या कोर्ट की तरफ रुख कर रहा है, तो वहां पर जो है हर कोई जब जा रहा है कोर्ट की तरफ तो वहां उनके हर एक जो जज है उसके ऊपर बात करें तो एक उस केस को क्लियर करना है, उस केस को क्लियर कर नहीं पाते, उनकी हियरिंग्स वो सही से या उनको टाइम नहीं मिल पाता, इतना टाइम का अभाव होता है, इतने इतने टाइम से केस चले आ रहे हैं, तो हर एक जज के ऊपर जो केस है उसकी जो पेंडिंग मामले हैं वो बढ़ते ही जा रहे हैं। न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि नहीं हो रही है। भाई एक जज के ऊपर मान लो आज की डेट में छह पेंडिंग केस थे, फॉर एग्जांपल मान रहा हूं, अब आने वाले टाइम में ये छह बढ़कर आठ हो गए, लेकिन वो जो न्यायाधीश है वो अभी भी एक है, इसको दो नहीं किया गया ताकि भाई साहब ये जो पेंडिंग मामले यहाँ पर भी जो है शेयर कर दिए जाएं, लेकिन ये नहीं हो रहा है। न्यायाधीशों की संख्या में कोई वृद्धि नहीं हो रही, हाँ केसेस में जो है वो वृद्धि हो रही है।
हाई कोर्ट में औसत लंबितता है, मतलब कि जो पेंडिंग मामले हैं, आप देखिए 11.34 साल के ये रखे हुए हैं। पश्चिम बंगाल में लगभग 10 साल के मामले यहाँ पर पड़े हुए हैं, त्रिपुरा में एक साल, सिक्किम में एक पॉइंट लगभग दो साल, मेघालय में दो पॉइंट एक साल, सबसे कम ये देखिए आप, ये हाल है। मामलों की संख्या में वृद्धि देखिए 2018 और 2022 के बीच की अगर हम बात करें तो 22 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में प्रति न्यायाधीश मामलों में संख्या में वृद्धि हुई है। मतलब देखा जाए 2018 से लेकर 2022 में हर एक जो जज है उनके ऊपर जो मामले हैं, मतलब उनके ऊपर नहीं, जो उनके सामने जो मामले आते हैं सुनवाई के लिए, उनकी संख्या में इंक्रीमेंट हमें देखने को मिला है। अब इंक्रीमेंट पैसों वाला नहीं, यानी वो केसेस के मामले हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। अब बात करते हैं Case Clearance Rate यानी सीसीआर, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलेंगे सीसीआर। 2018-19 में उन्नीस से लेकर 2022 के बीच की अगर हम बात करें तो हाई कोर्ट में जो सीसीआर थी वो 6% बढ़ गई थी, यानी कि 2018-19 में 88.5% थी और 2022 में ये 94.6% हो गई, सुधार देखने को मिला। लेकिन बाद में ये, बाद में क्या मतलब ये जो निचली अदालत है, जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है, वहीं पर ये सीसीआर जो है वो उसके अंदर 3.6% की गिरावट देखने को मिली। 93% सीसीआर थी सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के अंदर, लेकिन 89.4% पहुंच गई। जो अधीनस्थ न्यायालयों की तुलना में जो हाई कोर्ट है, यानी जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है, उनकी अगर हम कंपेयर करें हाई कोर्ट से तो हाई कोर्ट अधिक मामले जो है वो क्लियर कर रहा है। 2018-19 में केवल चार जो उच्च न्यायालय हाई कोर्ट है उनमें 100% या उससे अधिक का सीसीआर था। 2022 में ये संख्या फिलहाल बारह परसेंट बारह हो गई थी, मतलब न्याय जो न्यायालयों की संख्या है वो 12 हो गई थी। अब कोर्ट हॉल देखिए, मैंने कहा ना कि देखिए अगर आप न्यायाधीशों की संख्या जितनी है, मतलब सैंक्शन है कि भाई इतने होने चाहिए, अगर उतने कर दी जाए तो क्या प्रॉब्लम होगी। प्रॉब्लम ऐसा नहीं है कि वो कोई गलत चीज है वो नहीं करनी चाहिए, वो करनी चाहिए, लेकिन जो एक प्रॉब्लम बन के आ रही है ना वो भी सरकार को देखनी चाहिए। देखिए राष्ट्रीय स्तर पर उपलब्ध न्यायाधीशों की संख्या में के लिए कोर्ट हॉल की संख्या प्राप्त प्रतीत होती है। मतलब आज की डेट में जितने भी न्यायाधीश हैं उनके लिए कोर्ट हॉल जो है वो बिल्कुल सही है, लेकिन वो सारे अगर पद भर दिए जाएं जितने भी खाली हैं तो एक समस्या बन के आती है। समस्या कैसे? देखिए अगस्त 2022 में 24,631 स्वीकृत न्यायाधीशों के पदों के लिए 21,104 कोर्ट हॉल थे, जिसके अंदर हम देखा जाए 14.7% की कमी को दर्शाता है। अगर अगर इतने भर देंगे तो भाई साहब आपके सामने कोर्ट हॉल की संख्या कम बढ़ जाएगी। तो ये प्रॉब्लम की बात कर रहा हूँ। तो इन सब चीजों को है सुलझाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। इसके अलावा जुडिशरी, देखिए नेशनल डेफिसिट की अगर हम बात करें बहुत सारी अलग अलग चीजें आएंगी। पुलिस की हम बात करेंगे, जजेस की हम बात करेंगे, तो अगर जो सुप्रीम कोर्ट है उसने कैमरे लगाने की बात बोली थी तो कैमरे कितने राज्यों ने लगाए अपने, जहां पर 14 जगह में बोले गए थे, उसको भी हम देखेंगे। तो यहाँ बोला गया है कि देखिए जुडिशरी के अंदर जज वैकेंसी, देखिए No court works with a full complement of जजेस except high court of Sikkim and district court of Chandigarh. देखिए सिक्किम और सिक्किम का हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है वो चंडीगढ़ का छोड़ के और किसी कोर्ट में जो है पर्याप्त संख्या नहीं है जजेस की, ये बात बोली गई। S C S T O B C, एक जो कोटा जो होता है S C S T O B C का, अ, यहाँ पर कोर्ट के अंदर, वो भी जो है पूरा नहीं दिख रहा है। उसके अलावा among 18 large and mid-sized state, only Kerala could achieve case clearance rate 100% and more at both high court and subordinate court level. दोनों ही लेवल के ऊपर केरला ने ही, मतलब सबऑर्डिनेट कोर्ट और, अ, हाई कोर्ट, इन दोनों लेवल के ऊपर 100% सीसीआर प्राप्त किया और किसी ने नहीं प्राप्त किया है, इसको ध्यान रखना। अब यहाँ पर क्या-क्या रिकमेंडेशन दी गई है, देखिए जो जजेस हैं और जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, तो भारतीय न्यायपालिका के लिए काफी गंभीर चिंता का विषय है। बहुत एक गंभीर चिंता का ही है कि आप देखिए आपके सामने वो जजेस नहीं है, पेंडिंग मामले बढ़ते जा रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा नहीं है, जिससे क्या है, ये जब मैंने बात बोली ना पेंडिंग मामलों की वृद्धि हो रही है, निचले स्तर की हम बात करें, निचले न्यायालय यानी सबऑर्डिनेट कोर्ट की हम बात करें, वहां पे सीसीआर की कमी नजर आ रही है। तो क्या करें इसके लिए? ऑब्वियसली सरकार को न्यायाधीशों के जो रिक्त पद है उनको भरकर, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको पूरा कर कर न्याय प्रणाली को सुधारने की बहुत ज्यादा जरूरत है। बेहतर पुलिस यानी कि पुलिस ट्रेनिंग करवाई जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार किया जाए, और जो भी प्रिजनर्स हैं, मतलब कि जो जेल है वहां पर भीड़ भाड़ बढ़ रही है उसको कम करके, न्याय प्रणाली में सुधार करके, उसको और ज्यादा तेज करके, दक्षता लाकर उनको भी अच्छा किया जा सकता है। कानूनी सहायता जो पीड़ित मुआवजा योजनाओं तक पहुंच में सुधार सहित अपराध जो पीड़ितों की जरूरत पर भी अधिक ध्यान देना चाहिए। इन चुनौतियों का समाधान करके भारत एक अधिक न्याय संगत और प्रभावी आपराधिक न्याय प्रणाली प्राप्त करने के लिए करीब पहुंच सकता है। तो ये सारी रिकमेंडेशंस आपके सामने हो गई। अब इसके अलावा छोटी मोटी इमेजेस है, जैसे पुलिस मैंने बताया ना, देखिए S T S C S T O B C, every state has statutory mandate quota for S C S T and O B C. देखिए एक कर्नाटका ही एक ऐसा राज्य निकल कर आ रहा है जो फुलफिल कर पाया इन सारी रिजर्वेशन को, और किसी ने नहीं की। वुमेन की जो रिजर्वेशन है सेम पुलिस के अंदर, वो किसी भी स्टेट और किसी भी यूटी ने पूरी नहीं की। यहां पर आपके सामने ये निकल कर आ रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें सीसीटीवी, जो एक अपेक्स कोर्ट ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने बोला था, केवल और केवल यहां पर लिखा हुआ था किस एक, एक ही राज्य है, अ, अरुणाचल प्रदेश है शायद, मैंने यहाँ पर पढ़ा था, हाँ अरुणाचल प्रदेश है जिसने सीसीटीवी जो है वो 14 स्पॉट्स पे लगाए हैं, अपने सभी 24 पुलिस स्टेशन पे इसने लगाए हैं। ओनली 8 स्टेट्स और यूटी हैं जिसमें अंडमान निकोबार, अरुणाचल प्रदेश, केरला, लद्दाख, त्रिपुरा, कर्नाटक, जिनके पास reported having night vision equipped CCTV, जिनके पास ये आता है। तो ये सब चीजें हमें देखनी होंगी। यहाँ पर देखिए 33,312 total number of pending cases हैं अक्रॉस 25 स्टेट्स के अंदर। ये मार्च दो हज़ार बारह, दो हज़ार इक्कीस human right commission in March 2021, इसमें ये बात बोली गई।
इसके अलावा लीगल एड की हम बात करें, कितनी संख्या बढ़ गई है? नो, बढ़ नहीं गई, एक सरकारी सहायता, एक कानूनी सहायता जो दी जानी चाहिए उसके अंदर कमी नजर आई है। 9417 जो रिडक्शन है नजर आई है हमारे सामने। लीगल सर्विस जो एक क्लिनिक जो कहाँ से, देखिए 4700, पहले 2020 के अंदर 14159 हुआ करते थे, 2022 में ये घटकर 4742 तक पहुंच गई है। ये सारी चीजें, साथ ही साथ अंडर ट्रायल्स भी हमें देखने को मिल रही है, काफी सारे स्टेट के अंदर 60% अंडर ट्रायल के अंदर चल रही हैं। तो ये सारी चीजें जो है वो काफी ज्यादा चिंता का विषय है, इन सब चीजों को दूर किया जाना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है भाई किस राज्य ने टॉप किया है न्याय देने के मामले में, वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आया तो मुझे कैसे बता सकते हैं, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को। कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने कोई भी डाउट है तो वहाँ लिख सकते हैं। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.